नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर से एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। स्वागत है आपका हमारे चैनल gyan vishesh में। दोस्तों, प्रकृति का खजाना अनमोल और असीमित है। इसमें अनेक ऐसी वनस्पतियां पाई जाती है जो चमत्कारिक गुणों से भरी होती है। ये चमत्कारिक जड़ी बूटियां और पेड़ पौधे हमारे आसपास में ही होते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण हम इसके गुण और फायदे से अनजान होते हैं। ये पौधा sadabahar का है। इसे भारतवर्ष के अलग-अलग भाषाओं में बारहमासी, nayantara, सदा सुहागन, सदा फूली और sadabahar के नाम से जानते हैं। इसे भारत के ज़्यादातर इलाकों में बारहमासी, nayantara, सदा सुहागन और सदा फूली भी कहते हैं। इसके फूलों की सुंदरता के कारण भारत के हर गार्डन में, घर के आंगन में, गमले में और बाल वाटिकाओं में लगाया जाता है। वैसे तो sadabahar का ये पौधा अपने फूलों की सुंदरता के कारण दुनिया भर में प्रसिद्ध है, लेकिन अपने औषधीय गुणों से भी ये भरपूर है। मनुष्य जीवन में होने वाली अनेक प्रकार की गंभीर बीमारियों को ये दूर करने वाला पौधा कैंसर तक को ठीक करता है। डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर और बैड कोलेस्ट्रॉल के लिए तो ये एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है। चेहरे के दाग धब्बे कील मुहासे दूर करता है, झुर्रियाँ मिटाता है और बालों की हर समस्या का समाधान इस पौधे में है। इसके अलावा बालों में पुराने से पुराना गंजापन हो, बालों के टूटने झड़ने की समस्या खत्म न होती हो, बालों में सफ़ेदी आ गई हो, डेंसिटी कम हो, इन सभी प्रकार की समस्याओं के लिए अगर आपके आसपास में, घर के आंगन में, गमले में या गार्डन में कहीं भी आपने ये पौधा लगाया हुआ है तो इसका फ़ायदा आपको किस प्रकार से लेना है, इसकी पूरी विधि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर आपके घर में किसी सदस्य को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, तो इसे कंट्रोल करने के लिए sadabahar की चार से पाँच पत्तियों को ले और इसे अच्छी तरह से सिलबट्टे पर कूट कर रस निकाले। इस रस को आपको रोज़ाना पीना है एक चम्मच। हालांकि खाली पेट इसे न पिए क्योंकि बहुत कड़वा होता है। खाली पेट पीने से उल्टी होने की समस्या हो सकती है, इसलिए थोड़ा सा कुछ खाकर नाश्ता करके इस प्रयोग को करें। दोस्तों, भयंकर से भयंकर डायबिटीज़ जो कंट्रोल में ना आ रही हो तो इस प्रयोग को करने से तुरंत एक सप्ताह के अंदर कंट्रोल में आ जाती है। ये प्रयोग डायबिटीज़ के अलावा बढ़ते हुए ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में कर देता है। अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, साथ में बैड कोलेस्ट्रॉल भी है, तो इस प्रयोग को आजमाने से बहुत जल्द ही आराम मिल जाएगा।
इसके चार से पाँच फूलों का काढ़ा बनाकर चाय की तरह प्रयोग करने से भी सभी प्रकार की बीमारियों में आराम मिलता है, बहुत जल्द ही फायदा मिलता है। ये सामान्य दिखने वाला पौधा कैंसर को भी ठीक करता है। इस सदाबहार के पौधे में कैंसर रोधी गुण पाए जाते हैं। इसमें एल्कालॉइड, एजमेलेसिन और सर्पेंटिस होता है। ये शरीर में से टॉक्सिन को बाहर निकाल देता है। अगर किसी मरीज को पहले स्टेज का कैंसर है तो इस सदाबहार के प्रयोग से चमत्कारिक रूप से फायदा मिलता है। यह कैंसर कोशिकाओं को आगे बढ़ने से रोक देता है, साथ ही खराब हुई कोशिकाओं को दुरुस्त करता है और कार्यशील बनाता है। अगर किसी मरीज को आखिरी स्टेज का कैंसर हो तो सदाबहार के इस्तेमाल करने से शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, जिसके कारण मरीज के बचने के चांसेस बढ़ जाते हैं और अवधि भी बढ़ जाती है। इस प्रकार की गंभीर बीमारियों में ये अमृत की तरह काम करता है, लेकिन अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, सभी प्रकार की बीमारियों को दूर करने के लिए दोनों प्रकार के फूल वाली सदाबहार का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा सफ़ेद फूल वाली सदाबहार प्रभावी होती है। शरीर के सभी प्रकार के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए सदाबहार का पौधा सहायक होता है।